गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम हिंदी में पढ़ेंगे पाठ तेरह शिवाजी का सच्चा स्वरूप। इस पाठ में हम मराठा वीर किसके विषय में पढ़ेंगे? शिवाजी के विषय में। वीर तथा योद्धा व्यक्ति अपने मान सम्मान के साथ ही साथ अन्य लोगों के मान सम्मान की रक्षा करना भी अपना कर्तव्य मानते हैं। धर्म और जात पात उनके मार्ग अथवा नियमों में बाधा नहीं बनते। शिवाजी भी ऐसे ही वीर तथा सदाचारी योद्धा थे। इसमें पात्र परिचय दिया गया है। शिवाजी कौन है? प्रसिद्ध मराठा वीर मोरोपंत पिंगले पेशवा हैं। आबाजी सोनदेव कौन है? शिवाजी के एक सेनापति। स्थान कहाँ का है? रायगढ़ दुर्ग का दालान। और काल मतलब समय, सन 1648 ईस्वी की संध्या। दाहिनी और दालान का कुछ हिस्सा दिखाई देता है। दालान की छत पत्थर के खंभों पर है। इसके पीछे की दीवार भी पत्थर की है। दालान के पीछे की ओर दाहिनी तरफ़ दूर गढ़ की फसील और कुछ बुर्जियाँ दिखाई पड़ती हैं। बाई तरफ़ सह्याद्री पर्वतमाला की शिखरावली दृष्टिगोचर होती है। कुछ शिखरों की ओर से सूर्य अस्त हो रहा है, जिसके प्रकाश से सारा दृश्य आलोकित है। दालान के सामने किले का खुला मैदान है। मैदान के इस ऊँचे स्तंभ पर भगवा रंग का मराठा झंडा लहरा रहा है। दालान में जाजम बिछी है। उस पर किम ख्वाब की गद्दी पर मसनद के सहारे कौन बैठे हैं? शिवाजी। और वीरासन से किसी विचार में मग्न है। उनके शरीर और वेशभूषा के संबंध में कुछ भी लिखना इसलिए निरर्थक है कि एक भी भारतीय ऐसा नहीं जो उनसे परिचित न हो। दालान के बाहर शस्त्रों से सुसज्जित दो मावली शरीर रक्षक खड़े हुए हैं। बाई ओर से मोरोपंत पिंगले का प्रवेश होता है। मोरोपंत अधेड़ अवस्था का गेहुए रंग का ऊँचा पूरा व्यक्ति है। अधेड़ अवस्था मतलब पचास पचपन के उम्र के व्यक्ति और गेहुए रंग के हैं और बहुत ही ऊँचे हैं। वेशभूषा शिवाजी से मिलती जुलती है, केवल सिर की पगड़ी में अंतर है। मोरोपंत की पगड़ी शिवाजी की पगड़ी से के सादृश्य सदृश्य मुगल ढंग की न होकर मराठी तर्ज की है। उनके मस्तक पर त्रिपुंड भी है। मोरोपंत कह रहे हैं अभिवादन करते हुए, श्रीमंत सरकार सेनापति आबाजी सोनदेव कल्याण प्रांत को जीत वहाँ का सारा खजाना लूटकर आ गए हैं। शिवाजी कहते हैं चौंकते हुए, अच्छा। मोरोपंत की ओर देखते हैं और कहते हैं, बैठो पेशवा, बड़ा शुभ संवाद लाए। आबाजी सोनदेव हैं कहाँ? मोरोपंत कहते हैं वीरासन से बैठकर, श्रीमंत की सेवा में अभी उपस्थित हो रहे हैं। कुछ निस्तब्धता मतलब शांति छा जाती है। शिवाजी और मोरोपंत दोनों उत्सुकता से बाई ओर देखते हैं। कुछ ही देर में आबाजी सोनदेव बाई ओर से आता दिखाई देता है। उसके पीछे हम्मालों का एक बड़ा भारी झुंड है। हर हम्माल के सिर पर एक हारा, जिसको क्या कहते हैं, बड़ा भारी सा टोकरा, उसे कहते हैं हारा, हारा है। हम्मालों के झुंड के पीछे पालकी है। पालकी बंद है। आबाजी सोनदेव भी अधेड़ अवस्था का ऊँचा पूरा मनुष्य है।
वेशभूषा मोरोपंत के सदृश है। आबाजी सोनदेव दालान में आकर शिवाजी का अभिवादन करता है। हम्मालों का झुंड और पालकों का दल दालान के बाहर रहते हैं। अब शिवाजी कहते हैं, बैठो आबाजी, कल्याण विजय पर तुम्हें बधाई हो। आबाजी सोनदेव कहते हैं, बैठते हुए कहते हैं, बधाई है श्रीमंत सरकार को। शिवाजी कहते हैं, कहो, पैदल मालवियों ने अधिक वीरता दिखाई या हेटकरियों ने? तो इस पर आबाजी सोनदेव कहते हैं, दोनों ने ही श्रीमंत सरकार। इस पर शिवाजी कहते हैं, और घुड़सवारों से बारगीरों ने या शिलेदारों ने? आबाजी सोनदेव कहते हैं, इनमें भी दोनों ने ही श्रीमंत। शिवाजी, सेना के अधिपति कैसे रहे? आबाजी सोनदेव कहते हैं, पैदल के अधिपति नायक, हवलदार, जुमलादार और एक हजारी तथा घुड़सवारों के अधिपति हवालदार, जुमालदार, जुमलादार और सूबेदार, सभी का काम प्रशंसनीय रहा श्रीमंत सरकार। शिवाजी कहते हैं, हम माल की ओर देखते हैं और मुस्कुराते हुए कहते हैं, कल्याण का खजाना भी लूट लाए, बहुत माल मिला। इस पर आबाजी सोनदेव कहते हैं हाँ श्रीमंत, सारा खजाना लूट लिया गया और इतना माल मिला जितना अब तक की किसी लूट में भी न मिला था। चांदी, सोना, जवाहरात, न जाने क्या क्या मिला। मैं तो समझता हूँ श्रीमंत केवल दक्षिण ही नहीं, उत्तर की भी विजय इस संपदा से हो सकेगी। शिवाजी कहते हैं, हमालों के पीछे पालकी को देखकर कहते हैं, और उस मेना में क्या है? आबाजी सोनदेव कहते हैं मुस्कुराते हुए, उस मेना उस मेना में श्रीमंत इस विजय का सबसे बड़ा तोहफा है। तो शिवाजी कहते हैं, उत्सुकता से आबाजी सोनदेव की ओर देखते हुए कहते हैं, अर्थात आबाजी सोनदेव, श्रीमंत कल्याण के सूबेदार अहमद की पुत्र वधु के सौंदर्य के बारे में कौन नहीं जानता, उसे भी श्रीमंत की सेवा के लिए बंदी बनाकर लाया हूँ। शिवाजी की सारी प्रसन्नता एकाएक लुप्त हो जाती है, उनकी बुकुटी चढ़ जाती है और नीचे का होठ ऊपर के दांतों के नीचे आ जाते हैं। आवाजी सोनदेव शिवाजी की परिवर्तित मुद्रा देखकर घबरा सा जाते हैं। मोरोपंत एकाएक शिवाजी की ओर देखता है, कुछ देर निस्तब्धता रहती है। शिवाजी भर्राए हुए स्वर में, मीना को तत्काल इस पड़वी में लाओ। आवाज सोनदेव जल्दी दालान के बाहर जाता है। शिवाजी एकटक पालकी की ओर देखते हैं, मोरोपंत शिवाजी की तरफ। कुछ क्षणों में पालकी दालान में आती है। ज्यों ही पालकी दालान में रखी जाती है, त्यों ही शिवाजी जल्दी से पालकी के निकट पहुंचते हैं। मोरोपंत शिवाजी के पास जाता है। शिवाजी आवाजी सोनदेव से, खोल दो मैना। आवाजी आवाजी सोनदेव पालकी के दरवाजे खोलता है। दरवाजे खुलते ही अहमद की पुत्रवधू उसमें से निकल चुपचाप एक और सिकुड़ कर खड़ी हो जाती हैं। वह परम सुंदरी युवती हैं, वेशभूषा मुगल स्त्रियों के सदृश है। शिवाजी अहमद की पुत्रवधू से कहते हैं, माँ शिवा अपने सिपह सिपह सालार की नामाकूल हरकत पर आपसे माफी चाहता है। आह, कैसी अजीबो गरीब खूबसूरती है आपकी। आपको देखकर मेरे दिल में एक सिर्फ एक बात उठ रही है, कहीं मेरी माँ मैं आपको आपकी सी खूबसूरती होती। तो मैं भी खूबसूरत न होकर एक खूबसूरत, बदसूरत न होकर एक खूबसूरत शख्स होता। माँ आपकी खूबसूरती को मैं एक सिर्फ़ एक काम में ला सकता हूँ, उसका हिंदू विधि से पूजन करूँ, उसकी इस्लामी तरीके से इबादत करूँ। आप जरा भी परेशान ना हो माँ, आपको आराम, इज़्ज़त, हिफाजत और खबरदारी के साथ आपके शोहर के पास पहुँचा दिया जाएगा बिना देरी के तुरंत। आबाजी सोनदेव की ओर घूमकर, आबाजी, तुमने ऐसा काम किया है जो कदाचित क्षमा नहीं किया जा सकता। शिवा को जानते हुए, निकट से जानते हुए तुम्हारा साहस ऐसा घृणित कार्य करने के लिए कैसे हुआ? शिवा ने आज तक किसी मस्जिद की दीवार में बाल बराबर दरार भी न आने दी। शिवा को यदि कुरान की पुस्तक मिली तो उसने उसे सिर पर चढ़ाया। उसके एक पन्ने को भी किसी प्रकार की क्षति पहुंचाए बिना मौलवी साहब की सेवा में भेज दिया। हिंदू होते हुए भी शिवा के लिए इस्लाम धर्म पूज्य है। इस्लाम के पवित्र स्थान, उसके पवित्र ग्रंथ सम्मान की वस्तुएँ हैं। शिवा हिंदू और मुसलमान प्रजा में कोई भेद नहीं समझता। अरे उसकी सेना में मुस्लिम सैनिक तक हैं। वह देश में हिंदू राज्य नहीं, सच्चे स्वराज्य की स्थापना चाहता है। आत या आतातियों से सत्ता का अपहरण कर उदार चेतनाओं के हाथों में अधिकार देना चाहता है। फिर पर स्त्री, अरे पर स्त्री तो प्रत्येक के लिए माता के समान है, जो अधिकार प्राप्त जन है, जो सरदार है या राजा, उन्हें तो इस संबंध में विवेक, सबसे अधिक विवेक रखना आवश्यक है। कुछ रुक कर कहते हैं, आबाजी, क्या तुम मेरी परीक्षा लेना चाहते थे? इसीलिए तो तुमने यह कृत्य नहीं किया। शिवा ने, शिवा ये लड़ाई, झगड़े, ये लूटपाट व्यक्तिगत सुखों के लिए कर रहा है। क्या स्वयं चैन उड़ाना उसका उद्देश्य है? तब तब तो ये रक्तपात, ये लूटमार घृणित कृत्य है। शिवा में यदि शील नहीं तो उसके सेनापतियों, सरदारों की शील का स्पर्श तक नहीं हो सकता। फिर तो हमें और इंद्रिय लोलुप लुटेरों तथा डाकुओं में कोई अंतर नहीं रह जाता। अरे, तब तो हमारे जीवन से हमारी मृत्यु, हमारी विजय से हमारी पराजय कहीं श्रेयस्कर है। मोरोपंत से कहते, आह पेशवा, यह यह मेरे मेरे एक सेनापति ने, मेरे एक सेनापति ने क्या क्या कर डाला। लज्जा से मेरा सिर आज पृथ्वी में नहीं, पाताल में घुस जाता है। इस पाप का न जाने मुझे कैसा कैसा प्रायश्चित करना पड़ेगा। कुछ रुक कर कहते हैं, पेशवा, इस समय तो मैं केवल एक घोषणा करता हूँ, भविष्य में अगर कोई ऐसा कार्य करेगा तो उसका सिर उसी समय धड़ से जुदा कर दिया जाएगा। शिवाजी का सर नीचे झुक जाता है। अहमद की पुत्रवधु कनखियों से शिवाजी की ओर देखती हैं, उसकी आँखों से आँसू छल चला आते हैं। मोरोपंत शिवाजी की तरफ़ देखता है और आवाज़ सोनदेव घबराहट घबराहट भरी दृष्टि से मोरोपंत की ओर। तो ये पाठ किसके द्वारा लिखित है? सेठ गोविंद दास के द्वारा।
और इस पाठ से हमें क्या शिक्षा मिलती है? शिवाजी ने जिस तरीके का व्यवहार किया, उससे हमें क्या शिक्षा मिलती है? कि स्त्री जाति का हमें सदैव सम्मान करना चाहिए। स्त्री जाति का सम्मान करना हम सबका धर्म है। तो आज आपको इस पाठ को दो बार रीड करना है। इसके प्रश्नोत्तर मैं सेंड कर दूँगी, वो आपको कॉपी में लिखना रहेगा।